इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। डायरिया मल त्याग या मल त्याग की आवृत्ति में वृद्धि है, जो आमतौर पर पाचन तंत्र के संक्रमण के कारण होता है। Rotavac 5D oral vaccine rotavirus संक्रमण के कारण होने वाले दस्त को रोकने में मदद करता है। रोटावायरस विकसित और विकासशील देशों में लगभग तीन से पाँच साल की उम्र में लगभग सभी बच्चों को संक्रमित करता है। इसलिए रोटावायरस डायरिया को रोकने के लिए टीके सबसे प्रभावी तरीका है। यह आपको वापस आने से रोककर अच्छी तरह से रहने में मदद करेगा। आपको इसे डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेने की आवश्यकता है और यह सुनिश्चित करने के लिए कि आप हाइड्रेटेड रहें, आपको इसे लेते समय खूब सारे तरल पदार्थ पीने चाहिए। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। उपयोग करने से पहले निर्देशों के लिए लेबल की जांच करें। इसे मापने वाले कप से नापें और मुंह से लें। इस्तेमाल से पहले अच्छी तरह हिलाएं। Rotavac 5D Oral vaccine भोजन के साथ या बिना भोजन किए इसे लिया जा सकता है, लेकिन बेहतर यह होगा कि इसे एक नियत समय पर वरीयता के साथ लिया जाए। Rotavac 5D Oral vaccine में कम मात्रा में रोटावायरस, यानी कि एक वायरस जो दस्त का कारण बनता है, होता है। यह वास्तव में बीमारी पैदा किए बिना एंटीबॉडी, यानी कि प्रोटीन का उत्पादन करने के लिए प्रतिरक्षा प्रणाली को उत्तेजित करके काम करता है। संक्रमण की स्थिति में ये एंटीबॉडी रोटावायरस के कारण होने वाले डायरिया से बचाव करते हैं। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।